जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज मैं आपको मस्ट इम्पोर्टेंट फ्रूट क्रॉप, जिसको मैंगो कहते हैं या किंग ऑफ फ्रूट क्रॉप कहते हैं, किंग ऑफ फ्रूट भी कहते हैं इसको, ठीक। तो मैंगो में लगने वाले जो इंसेक्ट हैं, जो मेजर इंसेक्ट हैं, इसमें कौन-कौन से कीट लगते हैं, कहाँ-कहाँ पर हानि पहुंचाते हैं, इन सब के बारे में आज हम आपको बताएंगे। तो पहले तो ये जान लो कि जैसे मैंगो का साइंटिफिक नेम है मैंजीफेरा इंडिका, इसका ये साइंटिफिक नेम है। और इसमें लगने वाले जो मोस्टली इंसेक्ट हैं वो सभी एग्जामों में पूछे जाते हैं, वो चाहे jrf का हो या tgt pgt का हो, कम से कम हर साल या जो भी entomology का पोर्शन है उसमें इंसेक्ट पूछ लिए जाते हैं। जैसे मिलीबग है, हॉपर है, स्टोन बिबिल है, ये सारे इंसेक्ट पूछे जाते हैं। तो हमारा फर्स्ट इंसेक्ट कौन सा है? मैंगो हॉपर है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट इंसेक्ट है आपका मैंगो हॉपर। और आपने मैंगो हॉपर देखा होगा कि जो मैंगो के जो स्टेम होता है, तो स्टेम में जैसे ही हाथ आप हाथ रखोगे उसमें स्टेम में, तो क्या होगा कि उसमें बहुत सारे इंसेक्ट एकदम से क्या होंगे, उड़ने लगेंगे। तो जब इंसेक्ट वहां से हटेंगे तो वो स्टेम में या इन्फ्लोरेसेंस में जो दिखाई दे वो होता है हॉपर। ये दिख रहा होगा, छोटा सा होता है, माइन्यूट सा होता है, छोटा सा होता है। तो ये मैंगो हॉपर होता है। अब इसका साइंटिफिक नेम क्या है? इसके दो साइंटिफिक नेम है। आपको ज्यादातर ये एम्ब्रीटोडस एटकिंसोनी ये वाला साइंटिफिक नेम दिखेगा, नहीं हुआ तो आइडियो स्कोपस नियोपायरसस ये दिख जाएगा, ठीक है। फैमिली क्या हो जाएगी इसकी? सीकाडिलिडी फैमिली हो जाएगी, और हॉपर है तो हेमीप्टेरा ऑर्डर हो जाएगा। तो ये रहा आपका मैंगो हॉपर। अब इसका हम देखेंगे कैसे कहां पर हानि पहुंचाता है मैंगो क्रॉप में। तो ये इन्फ्लोरोसेंस, जो मैंगो का जो पुष्पक्रम होता है, गुच्छा होता है, जब फ्लावरिंग स्टेज पर होता है मैंगो, तो क्या होता है कि उसी टाइम पर ये ज्यादा हानि पहुंचाता है। तो हानिकारक स्टेज क्या हो जाएगी इसकी? निम्फ एंड एडल्ट। क्योंकि ये हेमीप्टेरा ऑर्डर का है, तो हेमीप्टेरा ऑर्डर में जो इमेच्योर स्टेज होती है वो निम्फ होती है। तो निम्फ और एडल्ट ये दोनों मिलकर क्या करेंगे, इसमें हानि पहुंचाएंगे। और कहां पर हानि पहुंचाएंगे? क्षति लक्षण या डैमेज सिम्टम क्या है इसके? तो ड्राइंग ऑफ इन्फ्लोरोसेंस, तो जो इन्फ्लोरोसेंस है मैंगो का इन्फ्लोरोसेंस है, उसको ये क्या कर देंगे, सुखा देंगे, with large scale of withering and shading of mango flowers.
तो मैंगो जो फ्लावर है वो क्या हो जाएगा, नीचे झड़ने लगेंगे, बहुत ज़्यादा संख्या में झड़ जाएंगे। तो उसमें जब फ्लावर ही नहीं रहेगा तो फल कहाँ से, फ्रूट कहाँ से लगेगा। तो ये इस तरीके से हानि पहुंचाता है। ये देखो यहां पर मैंगो को, फ्लावर को सुखा दिया। अब देखिए दूसरा इंसेक्ट कौन सा है हमारा, मैंगो स्टेम बोरर है। तो मैंगो स्टेम बोरर है तो आपने देखा होगा जो मैंगो का प्लांट होता है, पौधा होता है, तो उसमें क्या है कि जो इस तरह पौधा है, ये इसमें टहनियाँ हैं, इसकी ब्रांचेस हैं, तो इसकी ब्रांचेस सूख जाती हैं। तो जब ब्रांचेस सूख जाती हैं तो लोगों को लगता है कि इसमें कोई बीमारी हो गई है, लेकिन वो बीमारी नहीं होती है। क्या होता है कि इसमें इंसेक्ट भी हो सकता है। क्या होता है, इंसेक्ट भी हो सकता है। तो इंसेक्ट कैसे क्या काम करता है, इसमें इसके स्टेम में जाता है और जाने के बाद में एक छोटा सा होल करता है, अंदर घुस जाता है और उसके टिश्यू को खाता है। तो जब टिश्यू को खाएगा तो क्या होगा, ब्रांचेस सूख जाएंगी। तो इसका क्या होगा साइंटिफिक नेम, बैटोसिरा रूफोमैकुलाटा, ये साइंटिफिक नेम इसका पूछा जाता है। और क्या है, मैंगो स्टेम बोरर है तो समझ जाइए आप किससे हो जाएगा, कोलियोपटेरा से हो जाएगा। वैसे तो बोरर जो हैं वो लेपिडोपटेरा में आते हैं, लेकिन कुछ बोरर होते हैं जैसे स्टेम बोरर हो गया तो वो कोलियोपटेरा में आते हैं। आप कंफ्यूज मत होना, ठीक है। स्ट्रम्बाइसिडी फैमिली हो जाएगी और कोलियोपटेरा ऑर्डर हो जाएगा। कुछ इस तरीके का ये इंसेक्ट दिखता है। क्या है, डैमेज स्टेज क्या हो जाएगी, कोलियोपटेरा ऑर्डर है तो हमने पहले भी बता चुके हैं कि ग्रब होगी। अब डैमेज सिम्टम क्या है इसके, grub bore into the wood and make irregular tunnels. हमने क्या बताया था कि इसमें छेद बनाएगा, इरेगुलर टनल्स बनाएगा, सुरंग टाइप बनाएगा इस तरीके की। Feed on the vascular tissue and drying of branches. अब जब टिश्यू को खाएगा तो ब्रांचेस अपने आप स्वाभाविक है कि सूख जाएंगी, तो सूख जाएंगी तो ये हो जाएगा इसका, इस तरह का जो लक्षण दिखाई दे तो क्या हो जाएगा, मैंगो स्टेम बोरर। अब इसका मैनेजमेंट आप कैसे करेंगे, तो मैनेजमेंट के लिए क्या करते हैं, जैसे जो फास्फीन होती हैं, टेबलेट आती हैं या दवा आती है, तो उसको जैसे स्टेम है तो स्टेम के जहां पर आपको होल दिखे, ठीक ना, कोई भी दवा डालनी है तो जैसे टेबलेट है, होल दिखे तो टेबलेट अंदर डाल दी या दवा डाल दी, इन होल दिखे इनमें डालने के बाद में इनको जाम कर देंगे, मिट्टी से क्या कर देंगे, बंद कर देंगे। तो जब बंद कर देंगे तो अंदर जो है फास्फीन गैस होगी, जिससे इंसेक्ट खत्म हो जाएगा या कंट्रोल हो जाएगा और हमारा जो प्लांट है बच जाएगा। अगला इंसेक्ट क्या है, mango mealybug, most important insect in mango crop.
इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। मैंगो मिलीबग का साइंटिफिक नेम पूछता है, फैमिली भी पूछता है, सबसे ज़्यादा इसका मैनेजमेंट पूछता है। और पिछली बार टीजीटी के पेपर में ये पूछा गया था कि मैंगो मिलीबग जो है एग लेइंग कहाँ करता है, इतना डीप जा सकता है। समझ लीजिए आपका पेपर एंटोमोलॉजी में यहाँ तक पूछ सकता है कि ये एग लेइंग कहाँ करता है, अंडे कहाँ दे रहा है मिलीबग, तो अंडे कहाँ दे रहा है ये भी हम आपको बताएंगे, और कैसे इसका मैनेजमेंट करेंगे, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट मैनेजमेंट, मैनेजमेंट मैंगो क्रॉप में मिलीबग का ही है। तो देखिए पहले क्या है साइंटिफिक नेम मैंगो मिलीबग का, और आप सभी लोगों ने मैंगो मिलीबग देखा होगा, अभी हम आपको इमेज दिखा रहे हैं जिससे पता है, ड्रोसिका मैंजीफेरी सिंपल नेम है इसका, मैंजीफेरी है, और ड्रो, ड्रोसिका लगा देंगे आप तो ड्रोसिका मैंजीफेरी हो जाएगी। फैमिली क्या हो जाएगा, मार्गा रोडिडी फैमिली है इसकी, और हेमीपेटेरा ऑर्डर है, क्योंकि मिलीबग है तो बग किस में आते हैं, वो आते हैं हेमीपेटेरा में। और ये देखिए इस तरीके का वाइट वाइट सा दिखता है जिसे कुछ ऊन टाइप में हो, ठीक है, इस तरीके का ये दिखता है। अभी हम डैमेज में बताएंगे कहाँ पर डैमेज करता है या कैसे। ये देखिए एक इमेज ये है, यहाँ से यहाँ तक मैंगो क्रॉप में आपने देखा होगा मिलीबग ये वाइट वाइट से लगे रहते हैं, ये देखिए आप, तो यही होता है मिलीबग। तो इसको आसानी से आइडेंटिफिकेशन इसका किया जा सकता है, आप पहचान कर सकते हैं कि इसमें कौन सा इंसेक्ट लगा हुआ है, और इसका मैनेजमेंट भी बहुत सिंपल होता है। तो हानिकारक अवस्था क्या हो जाएगी, निम्फ एंड एडल्ट हो जाएगी। डैमेज सिम्टम क्या हो जाएंगे इसमें, तो large number of mealybugs are found on the stalk and fruit where they affect the quality of fruit. क्या करता है, फ्रूट, फ्रूट की जो क्वालिटी है उसको खराब कर देता है, अफेक्ट प्रभाव करता है उसमें। अगर जो अच्छा फ्रूट होगा बाजार में बिकने योग्य होगा तो क्या हो जाएगा, उसकी क्वालिटी कम कर देगा। जब क्वालिटी कम कर देगा तो उसके प्राइस कम मिलेंगे, मार्केट में उसकी वैल्यू घट जाएगी। Infestation is found of leaves and leaves dry up. ये पौधों का जो पत्तियां होती हैं उसको भी हानि पहुंचाता है और पत्तियां क्या हो जाती हैं, सूख जाती हैं। अब इसके मैनेजमेंट के लिए हम क्या कर देंगे, इसके मैनेजमेंट में जैसे ये प्लांट है आपका, मैनेजमेंट इसका बहुत ध्यान से सुनना, ये सब आपके लिए है। और इसी में देखना कि जो प्लांट है, अब हम इसी से रिलेटेड आपको बताएंगे तो कैसे होता है कि ये मैंगो मिलीबग सॉइल में, मिट्टी में एग लेइंग करता है। कहां पर करता है, मृदा में करता है। तो जब अंडे यहां पर देगा सॉइल में, यहां पर इसने अंडे दे दिए, एग लेइंग कर दी। अब एग लेइंग करने के बाद में होता क्या है कि जब यहाँ से निम्फ जो होगा तो वो सॉइल में तो रहेंगे नहीं, क्योंकि जाना इसको प्लांट में है चढ़ के, तो ये प्लांट में चढ़ेगा, प्लांट में चढ़ के जाता है और जाके फ्रूट को और लीफ को हानि पहुंचाता है। लेकिन हम जब मैनेजमेंट करते हैं तो क्या करेंगे कि यहाँ पर जो है पॉलीथीन बैंड, बैंडिंग कर देते हैं। एल्केथीन की पॉलीथीन होती है, जिसको क्या करेंगे प्लांट के चारों ओर हम क्या करेंगे बांध देंगे। तो ये जैसे ही मिलीबग का जो निम्फ है वो ऊपर चढ़ेगा तो पॉलीथीन क्या होती है, चिकनी होती है, उससे क्या हो जाएगा नीचे फिर से गिर जाएगा, प्लांट में चढ़ ही नहीं पाएगा। तो एग लेइंग कहाँ करता है, सॉइल में करता है। और मैनेजमेंट के लिए हम क्या करते हैं, पॉलीथीन की स्टेम में बेंडिंग करते हैं। नेक्स्ट इंसेक्ट कौन सा है हमारा, मैंगो फ्रूट फ्लाई। अब ये भी इंपॉर्टेंट है, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। जिनके पास में ग-, मैंगो का जो ऑर्चर्ड है या मैंगो के पौधे लगे हुए हैं, एक या हो ऑर्चर्ड पूरा पूरा 100-50 जितने भी हों, लेकिन ये समस्याएं सब में आती हैं। जैसे कि अब हमने बताया कि मैंगो फ्रूट फ्लाई है, तो इसका साइंटिफिक नेम क्या हो जाएगा, बैक्टोसिरा डोर्सेलिस। अब फ्रूट फ्लाई है जैसे हाउस फ्लाई मॉस्किटो, तो वैसे ही इसका भी ऑर्डर क्या हो जाएगा, डिप्टेरा ऑर्डर हो जाएगा, और फैमिली क्या हो जाएगा, टिफ्रिटिडी फैमिली हो जाएगी इसकी। अब मैंगो फ्रूट फ्लाई की पहचान आप कैसे करेंगे और कैसे ये हानि पहुंचाती है, ये हम आपको अभी बताते हैं। अब आइडेंटिफिकेशन के लिए आप ये देख लीजिए कि इस तरीके की ये फ्रूट फ्लाई दिखती है। अब मैंगो क्यों, चूंकि मीठा होता है तभी तो लोग खाते हैं मैंगो को, मीठा ना होता तो क्यों खाते। तो और राजा भी है फलों का, तो जब फल का राजा है, मीठा है, तो इसमें मीठे में क्या होगी, मक्खियां बैठती हैं, तो मक्खियां जब बैठेंगी तो एग लेइंग भी कर देंगी। तो जो मैंगो का आपने फ्रूट देखा, जैसे कि दशहरी, दशहरी जो अपने यहाँ पर वैरायटी है वो मीठी है, तो जब मीठी वैरायटी तो उसमें क्या होता है कि कीड़े की समस्या ज्यादा आती है। एक समय के बाद में में क्या होता है, बरसात के सीजन में उसमें कीड़े पड़ जाते हैं अंदर। अब वो कीड़े होते किसके, वो फ्रूट फ्लाई के कीड़े होते हैं। किसके होते हैं, फ्रूट फ्लाई के कीड़े होते हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, मैगट कहते हैं। अब वही कीड़े जब अंदर उसको फाड़ो तो उसमें कीड़े पाए जाते हैं, वही है। अब ये एग लेइंग कहाँ करता है फ्रूट फ्लाई, ये एग लेइंग करता है मैंगो के सरफेस पे, सरफेस पे एग लेइंग करता है। फिर हैचिंग होती है, हैच होने के बाद में क्या होता है कि जो उसके मैगट होते हैं, वो लार्वा होता है, वो क्या होगा, मैंगो के फ्रूट के अंदर चला जाएगा।
अब जब कच्चा होगा तब तो जाएगा नहीं, जो पका फ्रूट होता है उसी की जो स्किन होती है वो सॉफ्ट होती है। तो जो राइपे फ्रूट होता है मैंगो का, पका हुआ होता है, उसकी स्किन सॉफ्ट होती है, तो सॉफ्ट होने के कारण ये इजीली क्या हो जाएगा, इंटर कर जाएगा, और यही कीड़े जो हैं हमको खाते समय मिल जाते हैं। तो maggot feed on the pulp, क्या करता है, पल्प जो अंदर का गूदा है उसको फीड करता है, of the fruit and the affected portion rot. तो जहां पर ये खाता है वहां पर क्या हो जाती है, रॉटिंग हो जाती है। And the fruit drop off oozing of fluid is also observed on fruit infected with fruit fly. सड़न हो जाती है, ड्रॉप हो जाता है, और यही सारे जो हैं मार्केट में इसको बेचा नहीं जा सकता, क्योंकि जब उसमें कीड़े होंगे तो उसको कौन खाएगा अंदर, खाने में भी अच्छा नहीं लगेगा। अगला कौन सा है, लीफ वेबर। नाम से ही पता चल रहा होगा आपको कि ये कैसा इंसेक्ट है। वेबर है तो लेपिडोप्टेरा में आएगा और वेविंग करेगा। तो क्या है, लीफ वेबर। साइंटिफिक नेम क्या है, ऑर्थेगा एक्सविना। ठीक है, फैमिली क्या हो जाएगी, नोक्टाइडी फैमिली है, और ऑर्डर क्या हो जाएगा, लेपिडोप्टेरा ऑर्डर हो जाएगा। अभी देखना कि जैसे आपको मैंगो जो ट्री है उसमें कुछ पत्तियां एक में जो जुटी हुई दिखाई देती हैं, उनमें क्या होता है कि जैसे मकड़ी ने उसमें जाला बुन, बुन दिया हो, ऐसा अगर जो सिम्टम दिखाई दे तो वो क्या, किसका हो जाएगा, लीफ वेबर का सिम्टम है। ये देखो आ गया। इस तरीके का अगर जो सिम्टम दिखाई दे, और ज्यादातर मैंगो जो ऑर्चर्ड होते हैं या मैंगो का जो ट्री होता है उसमें पौधों में इस तरीके का लक्षण दिखाई देता है, या इस तरीके के जो हैं कुछ ना कुछ दिखाई देते हैं। तो इसको कौन हानि पहुंचाता है, लीफ वेबर हानि पहुंचाता है। कैटरपिलर लेपिडोप्टेरा ऑर्डर का है तो कैटरपिलर हो जाएगा इसकी डैमेजिंग स्टेज, और डैमेज सिम्टम क्या हो जाएगा, caterpillar feed on the tender leaves by remaining inside the web. क्या करता है कि ये लीव को खाता है, खाने के बाद में अंदर ही इसको वेब करता रहता है, इस तरह इस तरह अंदर रहता है, और बाहर से क्या कर लेगा, कवर कर लेगा, ये दिख भी रहा होगा। तो ये है इसका डैमेज सिम्टम। अगला इंसेक्ट कौन सा है, मैंगो स्टोन या नट वीविल। ये इंपॉर्टेंट है, एग्जामों में, सभी एग्जाम में ये पूछा जाता है, jrf के एग्जाम में तो मोस्टली ये पूछा ही जाता है मैंगो नट वीविल।
तो साइंटिफिक नेम इसका क्या हो जाएगा? स्टर्नचैटस मैंजीफेरी, ये इसका साइंटिफिक नेम है। स्टोन वीविल है तो आपको ये जानना बहुत जरूरी होगा कि किसमें आ जाएगा ये ऑर्डर में, तो कोलियोप्टेरा ऑर्डर में आ जाएगा। और सबसे बड़ी जो कोलियोप्टेरा की फैमिली है कुरकुलियो निडी फैमिली, इससे ये बिलोंग करता है। और नाम से ये आपको पता चल रहा होगा कि स्टोन वीविल है तो जो स्टोन किसे कहते हैं मैंगो में, जैसे ये मैंगो है, ये मैंगो बन गया, ठीक ना। अब इसके अंदर जो गुठली होती है उसी को तो स्टोन बोलते हैं। जो सीड कोट होता है उसका जो ऊपर का आवरण होता है, सीड है, ठीक है, तो उसी को कवर को क्या कहते हैं? स्टोन कहते हैं, जिसमें बहुत सारे रेसे रेसे जुड़े होते हैं, तो उसी को हानि पहुंचाता है ये। और इस तरीके का ये देखिए आप दिख रहा होगा। अब दोनों हानि पहुंचाते हैं, ग्रब एंड एडल्ट। कोलियोप्टेरा का है तो ग्रब एंड एडल्ट। और ये देखिए, ये देखिए जो ये इसका जो बाहरी आवरण है, स्टोन है, स्टोन को ही हानि पहुंचाता है, ना तो ये सरफेस पे, ना लीफ पर, ना स्टेम में, ना पल्प को खाता है। ये किसको खाता है मैंगो फ्रूट में? स्टोन को खाता है। अब डैमेज सिम्टम क्या हो जाएंगे? टी शेप मार्किंग, इसकी क्या होती है? टी शेप मार्किंग होती है, ये भी पूछा जाता है। On marble size mango fruit, अगर जो ये पूछ दिया जाए आपसे कि मार्बल स्टेज में मैंगो के जब फ्रूट गिरते हैं तो किसका, किस इंसेक्ट का प्रकोप होता है, तो वो आप बताएंगे स्टोन वीविल का। फीड ऑन कॉटिलीडन, किसको खाता है? कॉटिलीडन को खाता है यहां पर। देन जर्मिनेशन इज अफेक्टेड, जब कॉटिलीडन ही नहीं रहेगा, जब उसका भ्रूण ही नहीं रहेगा तो कहां से जर्मिनेशन कर पाएगा? तो इसलिए जो मैंगो का जो स्टोन है उसको खा लेगा, कॉटिलीडन को खा लेगा ये। अब अगला कौन सा है? मैंगो फ्रूट बोरर या रेड बैंडेड कैटरपिलर। अब ये रेड बैंडेड कैटरपिलर इसको किस लिए कहते हैं? क्योंकि इसमें लाल लाल से बैंड होते हैं इसके कैटरपिलर में, जैसे ये कैटरपिलर है इसका, ठीक है, इस तरह। अब इसमें इस तरह इस तरह रेड रेड लाल कलर के बैंडेड होंगे, इसीलिए इसको बोलते हैं रेड बैंडेड कैटरपिलर। अब इसका क्या साइंटिफिक नेम है? डायनोलिस सबलिम्बैलिस, ये इसका साइंटिफिक नेम है। पायरालिडी फैमिली है इसकी और लेपिडोप्टेरा ऑर्डर। तो ये भी फ्रूट को खाता है, अंदर फ्रूट बोरर है तो फ्रूट को ही खाएगा। डैमेजिंग स्टेज क्या हो जाएगी इसकी? कैटरपिलर हो जाएगी।
ये। और डैमेज सिम्टम क्या है? Caterpillar feed on the mango fruit at all stage, चाहे वो पका हो या कच्चा हो, छोटा हो या बड़ा हो, कुछ भी हो, किसी भी स्टेज का मैंगो हो, ये फ्रूट बोरर सब में हानि पहुंचाता है। एनी स्टेज डेवलपमेंट में हो, कुछ भी हो। Secondary infection by bacteria and fungi were seen afterward causing fruit rotting and fruit fell from the tree prematurely. क्या होता है कि ये जब डैमेज करता है, डैमेज करने के बाद में क्या होता है कि इसमें सेकेंडरी इन्फेक्शन किसका लग जाता है? बैक्टीरिया और फंगस का लग जाता है। तो क्या होता है, जब बैक्टीरिया फंगस का इसमें हो जाता है तो इसके बाद में क्या होता है कि इसमें सड़न चालू हो जाती है और ये कमजोर हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि जब ये प्रीमैच्योर होता है, मैच्योर नहीं होता है, उससे पहले ही पेड़ टहनी से टूट के नीचे गिर जाता है, जिससे कि क्या होता है कि किसान को लॉसेस होता है। तो ये रहा आपका फ्रूट बोरर। अगला क्या है? बार्क ईटिंग कैटरपिलर। ये भी बहुत पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। जैसे इसमें कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये पूछा जाता है मैंगो का मोनोफैगस इंसेक्ट कौन सा है, तो वो है स्टोन या नट बीवल। मोनोफैगस इंसेक्ट उसको कहते हैं जो एक ही फसल में लगे, जैसे मैंगो में है तो मैंगो को ही हानि पहुंचाए, आम को ही खाता है। अब नट बीवल जो है तो वो नट को, कॉटिलेडन को मैंगो में ही खाएगा, तो इसको क्या बोल देते हैं? मोनोफैगस इंसेक्ट। अब जब मोनोफैगस इंसेक्ट, मैं नट बीविल का बता रहा हूं, ये तो बार्क ईटिंग कैटरपिलर है, ये तो पॉलीफैगस हो जाएगा। ये इंसेक्ट कौन सा है? पॉलीफैगस है। पॉलीफैगस किसे कहते हैं? जो ज्यादातर सभी पेड़ों में हानि पहुंचाए, चाहे मैंगो हो या गुआवा हो, कुछ भी हो, सब में बबूल हो या अदर ट्री हो, उन सभी में ये बार्क ईटिंग कैटरपिलर हानि पहुंचाता है। जिसमें भी आप स्टेम देखना, स्टेम के ऊपर जो छाल होती है, जो बार्क होता है, जो उसको खाता, कभी निकाल के देखना, जो लूज हो जाता है, जो जैसे कि पुराना या पुराना, अ, सूखा हुआ पेड़ है तो उसमें गैलरी टाइप की बनी होंगी, या उसका जो बार्क निकालना तो उसमें गैलरी टाइप की इस तरीके की दिखाई देती हैं, ऐसे ऐसे ऐसे, जो उसकी छाल को खाता है, इसीलिए इसको बोलते हैं बार्क ईटिंग कैटरपिलर। तो बार्क ईटिंग कैटरपिलर जो है ये कौन सा इंसेक्ट है? ये पॉलीफैगस है, ये बहुत जो पौधे होते हैं उनमें लगता है। लेकिन पूछा जाएगा जो मोनोफैगस इंसेक्ट कौन सा है तो वो है नट बीविल। ठीक है, इसका साइंटिफिक नेम क्या हो जाएगा? इंडारवेला क्वाड्रिनोटा, और मेटा, मेटारबिलिटी फैमिली है और लेपिडोप्टेरा ऑर्डर है। ठीक है, डैमेज स्टेज क्या हो जाएगी इसकी, कैटरपिलर, क्योंकि बार्क ईटिंग कैटरपिलर है तो नाम से ही पता चल रहा है कैटरपिलर। और डैमेज सिम्टम क्या हो जाएंगे इसके, प्रेजेंस ऑफ गैलरी। ये देखिए हमने पहले भी बताया था क्या हो जाएंगे उसमें, गैलरीज मिलेंगी, रास्ताएं मिलेंगी ऐसे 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 छाल में। मेड आउट ऑफ सिल्क, जो इसका सिल्क है जब निकालेंगे, and fresh loosely plastered on the trunk main branches specially near the forks. क्या होता है कि जैसे ये, ये पौधा है, जो मेन ब्रांच है, ऐसे ये पौधा है, यहाँ पर जो बार्क लगा होता है, छाल होती है, जैसे स्टेम है तो उसके ऊपर छाल तो होती है, सभी स्टेम में होता है। तो जब छाल होती है तो छाल में क्या करेगा, ऐसे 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 ये गैलरी बना के पूरी छाल को खा जाएगा, पूरी बार्क को। तो इस तरह ये हानि पहुंचाता है। अगला क्या है, मिज। अब ये किस में आ जाएगा, मिज है अगर जो, तो डिप्टेरा ऑर्डर में आ जाएगा। ये देखिए सिसिडोमाइडी फैमिली है इसकी और इरियोसोमिया इंडिका इसका साइंटिफिक नेम है। तो ये क्या करता है, इसमें आप कैसे पहचान करेंगे, पहचान इस तरह की जाती है कि जैसे लीफ है तो लीफ में देखना कि क्या होंगे, छोटे-छोटे से उभरे हुए तुमको वो दिखाई देंगे, फफोले टाइप में दिखाई देंगे। तो जब फफोले टाइप में दिखाई देंगे, कुछ बिंदु टाइप में दिखाई दें, ऐसा माइन्यूट सा होता है वो, तो आप समझ जाना वो मिज ने हानि पहुंचाई है। देखिए ये देखो आप, आ भी गया, ये देखो लीफ है, लीफ में यही सिम्टम है इसका कि ये देखो छोटे-छोटे से क्या दिख रहे हैं, उभारदार धब्बे दिख रहे हैं, ठीक है। ये तो जब ये दिख रहे हैं तो ये कौन करता है, इसको कौन बनाता है, ये मिज का काम है। तो इस तरीके से आप पहचान कर सकते हैं कि इसको कौन हानि पहुंचा रहा है, मिज। ऐसे छोटा सा इंसेक्ट होता है, आइडेंटिफाई करेंगे, डैमेज सिम्टम देख के इसका आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। और पत्तियों और पौधों को भी हानि पहुंचाता है। Maggot tunnels into the axis of inflorescence causes bending and drying of inflorescence. क्या करता है, बेंडिंग कर देता है और डिस्ट्रॉय कर देता है किसको, इन्फ्लोरेसेंस, पुष्पक्रम को कंप्लीटली डिस्ट्रॉय कर देता है। Young maggot bore into tender fruit which slowly turn yellow and finally drop. क्या होता है, इसका जो मैगट होता है वो मैगट भी हानि पहुंचाता है। वो मैगट कहाँ हानि पहुंचाएगा कि जो उसका फ्रूट होता है, फ्रूट में घुस जाएगा और फ्रूट क्या हो जाएगा, गिर जाएगा नीचे। अगला कौन सा है हमारा, स्केल। ये वो वाला स्केल नहीं है, ये इंसेक्ट है स्केल, पूछा जाता है सभी एग्जामों में।
इसका साइंटिफिक क्या नेम हो जाएगा? एस्पिडियोटस डिस्ट्रक्टर, कोसिडी फैमिली और हेमीप्टेरा ऑर्डर है। तो डिस्ट्रक्टर जो है इसका लास्ट में नेम है, तो यहाँ से आप जो है पहचान कर सकते हैं एस्पिडियोटस डिस्ट्रक्टस, ये इसका साइंटिफिक नेम है जो बहुता पूछा गया है, कई बार पूछा गया है एग्जाम में, ठीक है। और इसकी फैमिली और ऑर्डर पूछ लिया जाता है। ये देखिए स्केल इंसेक्ट है तो ये बहुत कम लोग पहचान कर पाते हैं क्योंकि इसमें कुछ ज़्यादा दिखाई नहीं दिखाई देता है, ना इसकी आईज दिखाई देंगे, एंटीना और माउथ ऐसा कुछ इसमें कुछ दिखाई नहीं देता, एक छोटा सा धब्बा टाइप में दिखाई देगा, वही जो है ऐसे आइडेंटिफाई करेंगे आप। स्टेज कौन सी हो जाएगी डैमेज करने की, तो वो हो जाएगी निम्फ एंड एडल्ट, क्योंकि हेमीप्टेरा ऑर्डर का है तो निम्फ एंड एडल्ट हो जाएगी। डैमेज सिम्टम इसका क्या हो जाएगा, nymph and adult sucks sap from leaf and other tender part, reducing vigour of plant. क्या करेगा, सक सेप करेगा, चूस लेगा। किसको चूस लेगा, leaf and other tender part, जो भी ऊपरी के हिस्से हैं उनको चूस लेगा। They also exert honey dew which help in the development of sooty mould. क्या करेगा और ये क्या सिक्रेट करता है, हनी ड्यू का सिक्रेशन करता है। और हनी ड्यू में जब सिक्रेशन होता है तो वो चिपचिपा सा पदार्थ होता है और हल्का मिठास होती है उसमें, शुगर टाइप में होता है। तो यहाँ पर आपको large number of ant present होंगी इस जगह पे, तो आप समझ जाइए कि ये स्केल का लक्षण है। मैंने आपको जितने भी इंसेक्ट होते हैं सभी का आइडेंटिफिकेशन, मैनेजमेंट जिनका इंपॉर्टेंट है उनका बता दिया, और साइंटिफिक नेम, डैमेज सिम्टम जिनके इंपॉर्टेंट है किस तरीके से पूछा जाएगा, इसमें से जितने भी एग्जाम होते हैं तो मैंगो हॉपर अगर जो मेजर इंसेक्ट मैंगो का पूछ लिया जाए तो मैंगो हॉपर है, मिली बग है, ठीक है, मिली बग में मैनेजमेंट, उसके बाद मोनोफैगस क्या है, पॉलीफैगस क्या है, ये जितने भी इंपॉर्टेंट फीचर्स होते हैं वो मैंने मेजर इंसेक्ट के बता दिए हैं मैंगो क्रॉप के। मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट क्लास में, और जुड़े रहिए हमसे। हमारे यहाँ पर एमएससी का बैच जो है वो चालू है, आप आके ज्वाइन कर सकते हैं। और सभी कंपटीशन एग्जाम के लिए जो है मेंस का जो एग्जाम है agriculture के लिए वो यहाँ पर चालू है। Thank you.